अब तक तो आधार कार्ड के बिना सिम कार्ड हासल करना मुश्किल था अब तक आधार के बिना बैंक में खाता खुलवाना भी मुश्किल था लेकिन अब नई खबर सुनिये जनाब अब तो बिना आधार कार्ड के मौत भी मुश्किल है जी हाँ, हैरान मत हो ये लेकिन यही सच है दरसल आधार नंबर को लेकर सरकार ने नई गाइडलाइन्स जारी की है जिनके मताबिक एक उक्टूबर से डिट सर्टिफिकेट आधार नंबर के बिना जारी नहीं होंगे यानि अगर इंसान के पास आधार कार्ड रहा होगा तभी उसका मृत्यू प्रमाण पत्र बनाया जाएगा वरना नहीं इसका मतलब ये हुआ कि बिना आधार कार्ड किसी परिवार में हुई किसी मौत पर सरकार मृत्यू प्रमाण पत्र जारी नहीं करेगी और ऐसे में मौत के बाद मिलने वाली सुविधाएं भी नहीं मिलेंगी शुकरवार को इसको लेकर ग्रेमंत्राले ने एक आदेश भी जारी कर दिया है यानि अब आधार कार्ट बनवाना हर आदमी की जरुवत होगी या फिर यूं कहिए कि मजबूरी होगी उसे बनवाना ही पड़ेगा वरना मरे हुए वक्ति को सरकारी तोर पर मरा हुआ नहीं माना जाएगा इससे इंशुरेंस और बाकी कई चीजों में बड़ी दिक्कते आ सकती है इससे पहले केंदर सरकार ने पैन कार्ट बनवाने के अलावा कई दूसरी योजनाओं के लिए आधार कार्ट को जरूरी बना दिया था इसे सुप्रीम कोर्ट में चुनौती भी दी गई थी इस पर केंद्र सरकार ने पैन कार्ड के लिए आधार को अनिवारे बनाने के अपने फैसले पर दलीद दी थी कि देश में पैन कार्ड के फर्जिवारे को रोकने के लिए ऐसा किया गया है जबकि आधार कार्ट पूरी तरह से सुरक्षित और अच्छी विवस्था के तहर तयार डॉक्मेंट है जिसके जरीए एक व्यक्ति की पहचान पुफर्जी नहीं बनाया जा सकता जाहिर तोर पर सरकार अब आधार को लेकर कुछ ज्यादा ही संजीदा है सरकार के संजीद की आम लोगों के लिए मुश्किल का सबब बन सकती है लेकिन सरकार अब अपने फैस्दे पर कायम है तो शायद इसे ही कहते हैं आपका आधार जिंदगी के साथ भी जिंदगी के बाद भी इंडिया न्यूज वाइरल की रिपोर्ट